नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सपनिल सागर जैन, निरामाय होमियोपेथी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं fatty liver disease के बारे में चुकि liver fatty acids का भी metabolism करता है, तो इस metabolism के दोरान जो triglycerides होते हैं, यानि कि जो neutral fats होते हैं, वो liver की कोशिकाओं में droplets के रूप में एखटे हो जाते हैं, यानि कि वसा की कुछ बूंदों के रूप में वो liver की कोशिकाओं में एखटे हो जाते हैं इसे ही fatty liver या hepatic estritosis कहा जाता है, दोस्तो fatty liver disease दो प्रकार की होती है, एक non-alcoholic fatty liver disease यानि कि NAFLD और एक alcoholic fatty liver disease non-alcoholic fatty liver disease यानि कि हम नाम से ही समझ सकते हैं कि वे patients जिन में alcohol के consumption की कोई history नहीं होती है उसके बाद भी उनके खाने पीने में आये हुए पदार्थों के कारण ही liver में fat के globules एखटे हो जाते हैं, fat के droplets एखटे हो जाते हैं तब उस condition को non-alcoholic fatty liver disease कहा जाता है दोस्तों अब हम बात करते हैं non-alcoholic fatty liver disease के risk factors के बारे में तो इसमें सबसे पहला आता है co-morbidities यानि कि हमारी body में पाई जाने वाली ऐसी बहुत सारी बीमारिया जैसे कि आप मालनीजी obesity है या hyper cholestremia है किसी को उनका lipids बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है किसी को hypertension है उनको BP की शिकायत है या फिर उनकी body में gout है या उनको insulin resistance की शिकायत है तो ये ऐसी conditions है जो की NAFLD यानि की non-alcoholic fatty liver disease की साथ associated होती है इनने comorbidities कहा जाता है इसके बाद अगला risk factor है दोस्तो genetical risk factor यानि की वे लोग जिन में type 2 diabetes की family history पाई जाती है उनकी family में बहुत सारे लोगों को या कई लोगों को type 2 diabetes mellitus की history है उन में से 67% लोगों में यानि की 67% लोगों में non-alcoholic fatty liver disease की भी शिकायत पाई जाती है दोस्तो इसके बाद अगला risk factor आता है diet वे लोग जिनके भोजन में omega 6 fatty acids और fructose की मात्रा बहुत जादा होती है उनके भोजन में koline की deficiency होती है ऐसे लोग भी NAFLD के लिए बहुत जादा susceptible होते हैं यानि की non-alcoholic fatty liver disease उन लोगों में जादा पाई जाती है इसके अलाबा carbohydrates और sugar की भी NAFLD के development में एक बहुत जादा भूमिका होती है दोस्तो अब हम बात करते हैं alcoholic fatty liver disease के बारे में यानि की वे लोग जो alcohol का over consumption करते हैं alcohol की बहुत जादा मात्रा का सेवन करते हैं उन लोगों में जब fatty liver disease पाई जाती है तब उस condition को alcoholic fatty liver disease कहते हैं alcoholic fatty liver disease के cases में उन patients में chronic hepatitis, fibrosis और liver cirrhosis भी पाया जाता है दोस्तो अब हम बात करते हैं alcoholic fatty liver disease के risk factors के बारे में तो इसमें सबसे पहना risk factor है alcohol का consumption जो लोग 60-80 gram per day beer या alcohol का सेवन करते हैं उन लोगों में alcoholic fatty liver disease होने के chance से 47% यानि कि 47% जादा होते हैं इसके बाद अगला है sex महिलाओं में पुरुषों की या पेक्षा जादा fatty liver disease होने की सम्भावना होती है इसके अलावा तीसरे नम्मर पर आता है pattern of drinking यानि कि वे लोग जो alcohol का सेवन खाली पेट करते हैं उनमें fatty liver disease होने की सम्भावना सामान्य alcohol consumption करने वाले लोगों से 3 गुना जादा होती है इसके अलावा hepatitis का infection, genetic factor और diet भी इसमें risk factor का का काम करते हैं इसके बाद हम बात करते हैं fatty liver disease के science और symptoms के बारे में तो सामान्य निता बहुत सारे लोगों में या बहुत सारे patients में alcoholic या non-alcoholic fatty liver disease के बहुत सारे symptoms देखने में नहीं आते हैं या जब उनमें symptoms आते हैं तब वो grade 2 या grade 3 से उपर की stage वहाँ पर develop हो जाती है इनमें जो symptoms आते हैं उनमें ज़्यादा तर malize यानि की एक uneasiness की feeling होना fatigue यानि की थकान बने रहना body के बहुत सारे parts में दर्द होना खास तोर से जो दर्द होता है वो right upper quadrant यानि की abdomen के इस हिस्से में दर्द होना बहुत ज़्यादा दर्द होता है कई सारे patients को कभी-कभी ये pain shoulder, right shoulder के नीचे भी या right shoulder के पीछे वाले हिस्से में भी कभी-कभी ये दर्द कई लोगों में पाया जाता है जब कई सारे patients में fatty liver बहुत ज़्यादा severe condition में पहुँच जाता है तब बहुत rare cases में बहुत सारे patients को पीलिया यानी की jaundice भी देखने को मिलता है दोस्तों अब हम बात करते हैं कि किन homeopathic दवाओं से हम non-alcoholic fatty liver disease और alcoholic fatty liver disease को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं तो इसमें सबसे पहली जो medicine आती है दोस्तों वो है chalidonia magus हमें इसका mother tinger यूज़ करना है इसकी 10-10 बून दिन में 3 बार आदे कप या एक कप पानी में मिला कर हमें पीना चाहिए इसके जो patients होते हैं उनमें abdomen के right upper quadrant यानी की पेट के दाहिनी उपरी हिस्से में जहां liver इस्थित होता है उस हिस्से में उन्हें दर्द होता है कभी-कभी ये दर्द right shoulder के नीचे या right shoulder के पीछे वाले हिस्से में भी पहुच जाता है इसके अलावा abdomen में distension के साथ साथ उनको nausea और vomiting की भी शिकायत होती है इन patients में बहुत ज़्यादा constipation में रहता है और उस constipation के कारण इनका जो मल है जो stool है वो hard balls की रूप में परिवर्तित हो जाता है तब उस condition में हमें chelidonium का mother tinger उन patients को देना चाहिए इसके बाद अगली medicine आती है दोस्तों carduos marinas carduos marinas का भी हमें mother tinger 10-10 बून दिन में 3 बार उन patients को देना चाहिए जिन में fatty liver disease की शिकायत होती है इस mother tinger को हम आदे कप या एक कप पानी में मिला कर उन्हें दे सकते हैं carduos marinas के जो patients होते हैं उनके liver का left lobe बहुत ज़्यादा sensitive होता है उन्हें भी constipation की शिकायत होती है कभी-कभी उन patients में diarrhea भी देखने को मिलता है उनकी urine golden color की होती है और green acid की उनको vomiting होती है यानि की हरे color का acid vomiting की रूप में उनमें निकलता है तब उस condition में हम उन्हें carduos marinas का mother tinger 10-10 बून दिन में 3 बार आदे कप पानी में मिला कर दे सकते हैं इसके बाद अगली medicine आती है दोस्तो लाइको पोडियम इसे हमें 30 potency में उन patients को देना है जिन में fatty liver disease की शिकायत है चाहे वो non-alcoholic हो या alcoholic हो इसकी दो-दो बून दिन में 3 बार एक चमच पानी में मिला कर हमें patients को देना चाहिए इसके जो patients होते हैं उनमें abdomen में fullness और heaviness की बहुत जादा शिकायत होती है किसी ना किसी प्रकार की gastric complaint उन patients में continuously देखने को मिलती है constipation भी उनको रह सकता है acid reflux भी उनमें पाया जा सकता है इस टमख में burning के sensation भी उनको develop हो जाते है ऐसा लगता है कि जैसे वो एक दो निवाले जो भी खाते हैं वो पूरा खाना gas में परिवर्तित हो जाता है इसके अलावा शाम के समय उन लोगों की तकलीफ बहुत जादा बढ़ जाती है और farinaceous food यानी की पास्ता, नूडल, चाबल ये सब चीजें उनको बहुत जादा नुकसान करती है यदि वो इनको थोड़ी मात्रा में भी खा लेते हैं तो उनके पेट में उने बहुत जादा तकलीफ या दर्द होने लगता है तब उस condition में हमें lycopodium 30 potency में 2-2 बून, दिन में 3 मार, 1 चमबच पानी में मिला कर उन patients को देना चाहिए इसके बाद अगली medicine आती है दोस्तों, phosphorus जिन लोगों को खाना खाने के बाद खटी डखा रहे आती है बहुत जादा acid reflux की शिकायत होती है उन लोगों में हमें phosphorus 30 potency में 2-2 बून, दिन में 3 मार, 1 चमबच पानी में मिला कर उपयोग करना चाहिए इसके जो patients होते हैं, उन्हें ठंडी चीज़े खाने की आदत होती है उन्हें ठंडी चीज़े खाना बहुत अच्छा लगता है और food का regurgitation यानि कि कभी-कभी उनके मुह में वो जो खाना खाते हैं, वो वापस regurgitate हो जाता है और उसके साथ-साथ कभी-कभी vomiting भी हो जाती है इसके बाद अगले medicine आती है दोस्तों calcaria carb इसके जो patients होते हैं, जैसा कि मैं पहले भी अपने कई वीडियोज में calcaria carb की drug picture आपको बता चुका हूँ कि इनके जो patients होते हैं, वो fatty, flabby और fair होते हैं आने की मौटे थुल्थुले patient होते हैं, तो वे लोग जिनमें obesity के कारण fatty liver disease की शिकायत डैवलप हो जाती है उन लोगों में calcaria carb बहुत अच्छे medicine है, calcaria carb हम उन patients को 30 potency में 2-2 बून दिन में 3 मार करके दे सकते हैं एक चमच पानी में मिला का, ये जो patients होते हैं, उनको दूद से बहुत जादा शिकायत रहती है, दूद से उनकी सारी complaints में aggravation हो जाता है वो दूद बिलकुल भी digest नहीं कर पाते हैं, उनका digestion बहुत जादा weak रहता है बहुत सारे ऐसे patients होते हैं Calculia Carb के, जिने चौक, मिट्टी, उबले हुए अंडे, ये सब चीजे खाना पसंद होती है तब उन conditions में यदि patients में fatty liver disease भी पाई जाती है, तब हम उने Calculia Carb 30 potency में दे सकते हैं दोस्तों इसके बाद अगली medicine आती है Nux vomica Nux vomica alcoholic fatty liver disease के लिए लगभग लगभग एक बहुत specific medicine है क्योंकि इसके जो patients होते हैं, उनमे fatty liver disease, alcohol के over consumption के कारण develop होती है इसके जो patients होते हैं, वो high social life को जीते हैं, sedentary lifestyle उनकी रहती है कई घंटों तक वो एक ही जगह पर बैट कर काम करते रहते हैं बहुत सारी parties में जाते हैं, जहां पर बहुत ज़्यादा वो alcohol का सेवन करते हैं non wage बहुत ज़्यादा खाते हैं, spicy food बहुत ज़्यादा खाते हैं तब उन conditions में उन patients को हमें Nux vomica 30 potency में दो दो बून दिन में तीन मार, एक चमच पानी में मिला कर देना चाहिए दोस्तो अब मैं आपको बताता हूँ, एक ऐसा combination जिसका use, जब हम patient के constitution से match करने वाली medicine के साथ fatty liver disease के cases में करते हैं, चाहे वो non alcoholic fatty liver disease हो चाहे वो alcoholic fatty liver disease हो, तब हम fatty liver disease को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं इसमें आपको तीन medicines ले कर आना है दोस्तों, सबसे पहले cardus marinas का mother tincture 30 ml की मात्रा में, इसके बाद chalidonia magas का mother tincture, ये भी 30 ml और इसके बाद chionanthus का mother tincture, ये भी 30 ml इन तीनों की 30 ml की मात्रा को आपको एक 100 ml की शीशी में एकटा कर लेना है, उसको अच्छे से shake कर लेना है और उसमें से 20-20 spoon दिन में 3 बार आदे कप या एक कप पानी में मिला कर उप्योग करना है इसके साथ साथ natrium phos 12x potency में भी आपको ले कराना है और उसकी 4-4 गोलियां दिन में 3 बार सुबह दुपहर शाम खाना है इन दोनों के combination के यूज से हम fatty liver disease के किसी भी case को चाहे वो acute हो, चाहे वो chronic हो, पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं तो दोस्तों, आज हमने जाना कि fatty liver disease क्या है, ये कितने तरह का होता है, ये क्यों develop होता है, इसके risk factors क्या क्या है और किन homeopathic दवाओं से हम alcoholic और non-alcoholic fatty liver diseases को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं आगे के वीडियोज में हम बात करेंगे कुछ और नई बीमारियों और उनकी homeopathic दवाईयों के बारे में, तब तक के लिए, जय हिंद, जय भारत दोस्तों, homeopathic दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है, कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं जिन दवाओं को दिन में केवाल एक बार खाना है, उन्हें सुभे खाली पेट खा लेना चाहिए, मूँ में अच्छे से कुला करके